अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम phylum Echinodermata को स्टडी करेंगे। इकाइनो का वर्ड इकाइन से निकला है जिसका मतलब होता है स्पाइनी, और डर्मेटा का वर्ड डर्म से निकला है जिसका मतलब होता है स्किन, यानी इन एनिमल्स की स्किन के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने सी अर्चन की डायग्राम ड्रा कर रखी है। सो सी अर्चन को अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको स्पाइंस से नज़र आ रहे हैं। सो इसी वजह से इन एनिमल्स को Echinodermata कहा जाता है, यानी इनकी बॉडी के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं। इसी तरीके से ये स्टार फिश है, सो इसकी बॉडी के ऊपर भी स्पाइंस होते हैं, इतने नोकीले नहीं होते लेकिन होते हैं। बट डेफिनेटली बायोलॉजी के अंदर एक्सेप्शन भी होती हैं। इस फाइलम के अंदर कुछ ऐसे एनिमल्स भी हैं जिनकी बॉडी के ऊपर स्पाइंस नहीं भी होते, बट स्टिल कुछ Characteristics ऐसी हैं जिन जिसकी बेस पर इन्हें एक फाइलम के अंदर रखा गया है। सो एग्जांपल पहले स्टडी कर लेते हैं ताकि Characteristics समझने में आसानी हो। सो कुछ फेमस एग्जांपल्स देख, देखते हैं Echinodermata में। सी स्टार आ जाते हैं जिन्हें स्टार फिश भी कहा जाता है, but true name is sea star क्योंकि ये फिश नहीं है। So sea star is a true name. इसके अलावा ब्रिटल स्टार, ब्रिटल स्टार समुद्र की सरफेस में छोटे छोटे सी स्टार की तरह के एनिमल्स होते हैं और क्लस्टर में रहते हैं। सी अर्चन राउंड स्ट्रक्चर है, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं तो इसके ऊपर स्पाइंस होते हैं, डिफरेंट टाइप के स्पाइंस होते हैं इसके ऊपर। सी कुकम्बर सी अर्चन की तरह ही होते हैं, बट ये थोड़े से लंबे होते हैं, खीरे के जैसे लंबे होते हैं, इसलिए इन्हें सी कुकम्बर्स कहा जाता है। फिर सी फैदर्स होते हैं, सी लिलीज होते हैं, डिफरेंट टाइप की एग्जांपल्स और भी हैं। अगर आप देखें ये सारे एनिमल्स देखने में डिफरेंट लगते हैं, बट इनके अंदर दो ऐसे Characteristics हैं जो बहुत सिमिलर हैं या कॉमन हैं, जिसकी बेस पर इन सबको Echinodermata के अंदर रखा गया है। वो दो मेन Characteristics या कॉमन Characteristics कौन से हैं? पहला आ गया वाटर vascular system. इन सब एनिमल्स की बॉडी के अंदर वाटर vascular system होता है और ये सब एनिमल्स एडल्ट स्टेज के अंदर रेडियल सिमेट्री शो करते हैं। और रेडियल सिमेट्री आप जानते हैं, जब किसी एनिमल को हम मोर देन वन प्लेन से दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकें तो ऐसे एनिमल्स कौन से होते हैं? रेडियल सिमेट्री वाले होते हैं। सो इनको हम ज़्यादातर फाइव पेंटामेरस कह सकते हैं, यानी इन एनिमल्स को पांच प्लेन से हम दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। सो फाइव साइडेड सिमेट्री है रेडियल में। और कुछ एनिमल्स एक्सेप्शंस भी हैं, यानी कुछ सी स्टार्स ऐसे हैं जिनके बहुत ज़्यादा आर्म्स होते हैं, सो वो एक्सेप्शन आते हैं, बट रेडियल सिमेट्री सेम रहती है, यानी मोर देन वन प्लेन हम इन्हें दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। वाटर vascular system को थोड़ी देर के बाद स्टडी करेंगे, अभी आपको समझ नहीं आएगी। सो पहले हम हैबिटेट देख लेते हैं कि ये एनिमल्स आपको कहाँ पर मिलेंगे। ये एक्सक्लूसिव एक्सक्लूसिवली मैरीन होते हैं, यानी सारे के सारे आपको समुद्री पानी के अंदर मिलेंगे। सिमेट्री इनकी रेडियल है, अभी हमने डिस्कस कर लिया। triploblastic है, तीनों जर्म लेयर्स मौजूद होती हैं, ectoderm, endoderm and mesoderm. Coelomates हैं, यानी बॉडी कैविटी इनके अंदर होती है। organ system इनका यानी सिस्टम्स मौजूद है बॉडी के अंदर, और इनकी बॉडी के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं, mostly not all the time but spines मौजूद होते हैं। circulatory system इनका ओपन है और बहुत वीक circulatory system हम इसे कह सकते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर हार्ट भी नहीं होता। So open circulatory system with no heart.
नर्वस सिस्टम अगर देखा जाए तो नर्वस सिस्टम भी इनकी बॉडी के अंदर एब्सेंट होता है, बट नर्व रिंग मौजूद होती है। यानी ये जैसे आपको नज़र आ रहा है इसी तरीके से रिंग सी होती है, उसमें से कुछ नर्व कॉर्ड सी बाहर निकल रही होती हैं जो इनका काम चला लेती हैं। सो नर्व रिंग मौजूद होती है बट नर्वस सिस्टम एब्सेंट होता है। रिस्पायरेशन की बात की जाए तो इनकी बॉडी के अंदर ट्रू रिस्पायरेटरी सिस्टम भी मौजूद नहीं होता। और सरफेस गिल्स होते हैं, यानी स्किन के ऊपर पोर्स हैं, वो सरफेस गिल्स का रोल प्ले कर रहे हैं, जिन्हें पेप्यूला भी कहा जाता है। और इसके अलावा रिस्पायरेशन का काम ये ट्यूब फीट से कर रहे होते हैं। वो जब हम वाटर vascular system को स्टडी करेंगे वहाँ पर हम देखेंगे ट्यूब फीट्स क्या होते हैं। सो स्केलेटन अगर इनकी बॉडी के अंदर हम देखें तो स्केलेटन इनका हाइड्रोस्टैटिक होता है, यानी ये जो वाटर vascular system है यही बेसिकली इनका स्केलेटन भी बना रहा होता है। इसके अलावा calcium carbonate यानी लाइम का भी कुछ स्केलेटन इनकी बॉडी के अंदर मौजूद होता है। digestive system इनका कंप्लीट है। रिप्रोडक्शन इनके अंदर सेक्सुअल होती है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यानी ये यूनिसेक्सुअल एनिमल्स हैं, यानी डिफरेंट इनके सेक्स होते हैं, मेल फीमेल डिफरेंट होते हैं। डिफरेंट एनिमल्स में मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मौजूद होते हैं। फर्टिलाइजेशन क्योंकि जो पानी के अंदर है तो एक्सटर्नल होती है, यानी एग भी बॉडी से बाहर रिलीज़ होगा, स्पर्म भी बाहर रिलीज़ होगा, बाहर मैटिंग होगी, फ्यूजन होगी, जाइगोट या फर्टिलाइजेशन होगी। सो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, यानी पहले लार्वा बनेंगे फिर उसके बाद ये एडल्ट स्टेट में जाकर अपनी प्योर फॉर्म की प्योर शक्ल इख्तियार करेंगे। सो इसके अलावा एक्सक्रीशन की बात की जाए तो excretory system भी इनके अंदर एब्सेंट होता है और इनका जो मेटाबॉलिक वेस्ट है वो रिस्पायरेटरी सर्फेसेस के ज़रिए ही बॉडी से बाहर निकलता है। यानी बेसिकली हम कह सकते हैं कि वाटर vascular system से ही ये एक्सक्रीशन भी कर रहे होते हैं। सो, यहाँ पर काफ़ी सारे characteristics अगर आप देखें तो इनके अंदर ट्रू वो characteristics एब्सेंट एब्सेंट होते हैं, जैसे कि circulatory system इनके अंदर कोई ख़ास नहीं है, नर्वस सिस्टम कोई ख़ास नहीं है, रिस्पायरेटरी सिस्टम कोई ख़ास नहीं है, excretory system कोई ख़ास नहीं है, स्केलेटन कोई ख़ास नहीं है। तो अगर आप इन चार characteristic, इनमें से चार characteristics को एक मैन इनका जो करेक्टर है उसके साथ ज्वाइन कर लें तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। कौन कौन से? Circulatory system, respiration, skeleton and excretory system. ये क्योंकि इनके अंदर वीक हैं और ये सारे फंक्शंस इनका वाटर vascular system परफॉर्म कर रहा होता है। अब आपको वाटर vascular system समझाऊंगा तो आपको समझ आएगी। और ये अगर हम वाटर vascular system समझें तो आपने पहले ये समझ लेना है कि ये मैंने सी सी अर्चन की डायग्राम ड्रा कर रखी है, यानी ये ऑर्गेनिज्म है, इसे ओपन करके मैं आपको इसके अंदर का वाटर vascular system समझा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप देखें तो वाटर vascular system में यहाँ पर एक पोर सा मैंने बनाया हुआ है, हॉल है, ठीक है। इस ये हॉल dorsal side पर है, एनस के पास होता है, यानी इनका माउथ नीचे है और एनस वाली स्ट्रक्चर ऊपर है, और एनस के पास एक पोर होता है जो कैनाल से जुड़ा होता है, यानी एक ट्यूब के साथ जुड़ा होता है। वो ट्यूब जाकर नीचे रिंग फॉर्म लेती है और रिंग फॉर्म से फिर और छोटी छोटी कैनाल्स या ट्यूब्स निकलती हैं। ये तकरीबन पांच ट्यूब्स निकलती हैं, ठीक है। सो यहाँ पर ये जो ट्यूब है इसका जो हॉल है ये बाहर को ओपन होता है, यहाँ से ये वाटर इन भी होता है इस कैनाल सिस्टम के अंदर और वाटर आउट भी होता है। सो इस पावर को कहा जाता है मेड्रीपोराइट, ठीक है। यानी इनका जो वाटर vascular system है उसमें वाटर कहाँ से एंटर हो रहा है, मेड्रीपोराइट से एंटर हो रहा है और यहाँ से एग्जिट भी हो रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आगे छोटी छोटी ट्यूब्स हैं जिन्हें वाटर कैनाल्स कहा जाता है। मेनली फाइव ट्यूब्स होती हैं मेड्रीपोराइट वाली ट्यूब को छोड़ के, सो फाइव ट्यूब्स होती हैं, ठीक है। अब ये जो वाटर कैनाल है इसके साथ कुछ छोटे छोटे फीट भी जुड़े होते हैं जिन्हें हम tube feet बोलते हैं, यानी इनके छोटे छोटे पाँव से होते हैं जो बाहर बॉडी से बाहर निकले होते हैं। सो इन्हें tube feet कहा जाता है। ये भी पानी से भरे होते हैं और इन tube feet के पीछे एक मसल कह सकते हैं या जॉइंट कह सकते हैं, उसे हम एम्प्यूला बोलते हैं, ठीक है। सो पानी यहाँ यहाँ से इंटर हुआ वाटर कैनाल सिस्टम में, पानी सारा इंटर हो चुका है, ओके। और यहाँ पर वाटर कैनाल सिस्टम के पास, इनके हर वाटर कैनाल सिस्टम के पास ट्यूब फीट्स भी होते हैं, यानी पाँव होते हैं जिनके अंदर यही वाटर एम्प्यूला से होता हुआ सीधा फीट्स में चला जाता है। सो tube feet को ज़रा डिटेल से देखते हैं। जैसे ये स्ट्रक्चर है ना tube feet और पीछे एम्प्यूला, इसे हम जूम इन कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये आ गया एम्प्यूला, यानी एक जॉइंट वाला रीजन जहाँ पर मसल्स मौजूद होते हैं और ये एक्सटेंशन बॉडी से बाहर निकला होता है tube feet, और tube feet के एंड पर सक्कर भी मौजूद होता है। So this is ampulla, this is tube feet और इसकी एंड स्ट्रक्चर पर सक्कर भी मौजूद होता है। अच्छा, ये जो tube feet है इसकी मदद से ये एनिमल्स मूव करते हैं, स्टारफिश में भी होते हैं, सी कुकम्बर में भी होते हैं। यानी इस tube feet की मदद से Echinodermata मूव करते हैं। मूव कैसे करते हैं कि इनका जो एम्प्यूला वाला रीजन है इसमें जब पानी आता है, कहाँ से आता है, वाटर कैनाल सिस्टम से एम्प्यूला में पानी आता है। सो एम्प्यूला का जो रीजन है इसमें मसल्स होते हैं, ये या कॉन्ट्रैक्ट करेगा या रिलैक्स करेगा। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आगे tube feet straight हो जाएगा, ठीक है, आगे को मूव करेगा, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर प्रेशर बढ़ेगा ना। जैसे हम आई आई ड्रापर या कोई भी ड्रापर हो उससे ऐसे पानी को आगे भेजें तो आगे को जाता है। तो यहाँ पर एम्प्यूला जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा, छोटा होगा तो पानी आगे को जाएगा, tube feet elongate लंबा हो जाएगा। फिर इसके सक्कर की मदद से tube feet किसी चीज़ को पकड़ेगा, ठीक है, और ये दोबारा से रिलैक्स होगा और वो tube feet ऐसे ढीला होके अपनी तरफ खींचेगा। सो इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा मिकदार में ट्यूब फीट्स होते हैं तो ये हल्की हल्की स्लो मूवमेंट करते हैं। और Echinodermata की ये खूबी भी है कि ये बहुत स्लो मूवर होते हैं, ठीक है, इनकी मूवमेंट बहुत स्लो होती है क्योंकि इनके अंदर स्केलेटल सिस्टम क्या है, Water vascular system, ठीक है। क्यों? क्योंकि वाटर vascular system की मदद से ही इनके ट्यूब फीट्स जो हैं वो मूव करने के काबिल होते हैं और सकर की मदद से ये चीज़ों को पकड़ते हैं। इसके अलावा सकर का एक और फंक्शन भी होता है या ट्यूब फीट का एक और फंक्शन भी होता है। जब फूड इनके पास आता है तो ये सकर की मदद से, ट्यूब फीट की मदद से उस फूड को पकड़ पकड़ के मुंह के पास लाते हैं और मुंह के अंदर एंट्री करवाते हैं। और इनका जो माउथ है फिर वो, वो क्योंकि digestive system तो कंप्लीट है, सो माउथ के अंदर दांतों से ये उसे चबाएंगे और चबाने के बाद digestive system में भेजेंगे और उससे यूज़फुल प्रोडक्ट बॉडी के अंदर मूव करेंगे। सो ये इनका वाटर vascular system आ गया। वाटर vascular system को अगर हमने अभी देखा है जिस तरीके से, इस तरीके से हमें ये समझ आया कि इनका वाटर vascular system इनकी मूवमेंट में हेल्प करता है, यानी ट्यूब फीट में वाटर जाता है और मूव करवाने में हेल्प करता है। इसके अलावा इनका water vascular system gaseous exchange में भी हेल्प करता है। Gaseous exchange यानी जो रिस्पायरेशन का फंक्शन है ना, उसमें ये जो ट्यूब फीट्स हैं क्योंकि ये बॉडी से बाहर हैं और इनकी वाल बड़ी थिन है तो यहाँ से भी gaseous exchange हो रही होती है। So tube feet also help in, या water vascular system also help in gaseous exchange. इसके अलावा सर्कुलेशन में भी ये वाटर vascular system हेल्प करता है क्योंकि इनका circulatory system वीक है, सो बहुत ज़्यादा जो सर्कुलेशन है इसी वाटर सिस्टम की मदद से हो रही होती है, यानी ये वाटर जो है अपने साथ न्यूट्रिएंट वगैरह या लेकर बॉडी के डिफरेंट एरिया में जा रहा होता है। एक्सक्रीशन की बात की जाए तो यही वाटर vascular system excretion का रोल भी प्ले कर रहा होता है, यानी मेटाबॉलिक वेस्ट इस वाटर में आएंगे और यहाँ से मेड्रीपोराइट के ज़रिए एनस के पास जो पोर है उससे बाहर निकल जाएंगे। और इसके अलावा मूवमेंट में जैसे हमने स्टडी कर ही लिया है कि ये जो वाटर कैनाल सिस्टम है इनका हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन भी बना रहा है और ट्यूब फीट में जाकर ट्यूब फीट्स को मूव भी करवा रहा है, जिसकी वजह से ये मूवमेंट भी कर रहे होते हैं। सो होपफुली ये वाटर vascular system आपको समझ आ गया होगा। अब हम यहाँ पर इनकी स्ट्रक्चर को थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं। उससे पहले मैं आपको बताऊं, जैसे ये अगर स्टार फिश को अगर हम देखते हैं ना, तो स्टार फिश को जैसे ये सामने से देख लें, ऐसे ऐसे कर देना, बॉडी में ये पानी में ऐसे तैर रही होती है, ठीक है। सो इसका ये जो ऊपर वाला एरिया है ना, इसे एबोरल सरफेस कहा जाता है, इसमें anus मौजूद होता है। और इसका माउथ जो है वो नीचे वाली यानी समुद्र की फेसिंग में इसका माउथ मौजूद होता है, जिसे ओरल सरफेस कहा जाता है, और वो माउथ वाला रीजन होता है, ठीक है। इसके अलावा कुछ ऐसे भी हैं जैसे सी फेदर वगैरह, उनका माउथ ऊपर वाली सरफेस पर होता है और anus नीचे होता है। इसके अलावा सी अर्चिन को देख लें तो यहाँ पर अगर सी अर्चिन को हम ओपन करके देखें तो सी अर्चिन की बॉडी के अंदर भी फाइव आर्म्स मौजूद हैं, बट वो इस तरीके से फोल्ड होकर फुटबॉल की शक्ल उन्होंने इख्तियार कर ली है। यहाँ पर अगर आप देखें एक दो तीन चार पाँच, जैसे स्टार के फिश के पांच आर्म्स हैं, इसी तरीके से इनके भी पांच आर्म्स इस तरीके से अंदर को फोल्ड हुए होते हैं। सो, तकरीबन सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। क्विकली रिव्यू कर लेते हैं आज के इस लेक्चर में हमने क्या स्टडी किया। phylum Echinodermata ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी स्किन के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं।
एग्जाम्पल में हमने sea star, brittle star, sea urchin, sea cucumber को स्टडी किया। इनके अंदर दो ऐसी कॉमन करेक्टरिस्टिक्स हैं कि ये सारे एनिमल्स Echinodermata के अंदर डाले गए हैं। पहली करेक्टरिस्टिक क्या है कि इनकी बॉडी के अंदर वाटर vascular system होता है। दूसरी करेक्टरिस्टिक क्या है कि इनकी बॉडी रेडियल सिमेट्री की होती है। वाटर vascular system को जब हम देखते हैं तो वाटर vascular system बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म कर रहा होता है, यानी gaseous exchange कर रहा होता है, इन, इनकी बॉडी के अंदर सर्कुलेशन का फंक्शन भी परफॉर्म कर रहा होता है, एक्सक्रीशन भी कर रहा होता है, मूवमेंट में भी हेल्प कर रहा होता है। और वास्कुलर, वाटर vascular system क्या होता है वो हमने स्टडी कर लिया। हैबिटेट इनकी मेरीन में सिर्फ आपको मिलेंगे, लैंड पर भी नहीं है और freshwater में भी नहीं होते। रेडियल सिमेट्री इनकी होती है, triploblastic and coelomates हैं, organ system इनके अंदर मौजूद होता है, स्पाइंस होते हैं बॉडी के ऊपर, circulatory system इनका ओपन है और हार्ट नहीं होता, nervous system एब्सेंट है, नर्व रिंग होती है, रिस्पायरेशन सरफेस gills की मदद, पेपुला जिन्हें कहा जाता है उनकी मदद से कर रहे होते हैं और tube feet की मदद से रिस्पायरेशन कर रहे होते हैं, जिसमें हमने कहा वाटर vascular system gaseous exchange में हेल्प करता है। Digestive system इनके अंदर कंप्लीट है। स्केलेटल सिस्टम या स्केलेटन इनके अंदर हाइड्रोस्टैटिक वाटर vascular system वाला होता है और साथ में calcium carbonate भी बाज़ एनिमल्स के अंदर होता है। और रिप्रोडक्शन अगर हम देखें तो सेक्सुअल, ये यूनिसेक्सुअल एनिमल्स हैं, फर्टिलाइजेशन इनके अंदर फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होती है और excretory system इनका क्या है, एब्सेंट होता है और metabolic waste water vascular system के ज़रिए बॉडी से बाहर जाते हैं। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।